Hi guys, welcome back to my channel. मैं हूं शेफाली एंड आज मैं आप लोगों के साथ बात करने वाली हूं एक ऐसी कंपनी की जो कि बंद हो चुकी है, जो कि अब एग्जिस्ट ही नहीं करती है। पर ये जो कंपनी है ये क्या कर रही है, ये बहुत ही बुरा काम कर रही है। ये जितने भी you know नौकरी पे जितने भी स्टूडेंट्स हैं या फिर जो भी पर्सन है, जॉब सीकर्स हैं, ठीक है, जॉब ढूंढ रहे हैं, उनसे वहाँ से उनकी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रही है, उनका नंबर कलेक्ट कर रही है, उनकी मेल आईडी कलेक्ट कर रही है और उनको कॉल कर रही है और उनको ये कह रही है कि हम आपको बैंक में जॉब दिलाएंगे और आपको यहाँ पे इंटरव्यू के लिए आना है।
और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है।
बहुत सारे लोग वहाँ पे इंटरव्यू के लिए जा भी चुके हैं और उसके बाद उन्होंने उनसे पेमेंट ली है और वो fake प्रोमिसेस करे हैं और उसके बाद कोई जॉब नहीं दी है।
बहुत तेज हो रहा है, बहुत तेज हो रहा।
तो गाइस एक्चुअली मेरी एक सब्सक्राइबर है, I can't say subscriber but I I can say viewer है, जो एक्चुअली उन्होंने एक वीडियो के नीचे कमेंट करा था, तो मेरी उनसे बात हुई थी कि उन्हें एक कंपनी की तरफ से कॉल आया था जो कि है आ, मैं उस कंपनी का नाम I think I don't know कि मैं बताऊं या ना बताऊं, तो मैं स्क्रीन पे मेंशन कर दूंगी आप लोगों को ये कंपनी का नाम है। ये कंपनी जो है बंद हो चुकी है काफ़ी टाइम पहले, राइट। ये company Delhi based company I think, और ये आपको कहाँ बुलाते हैं, चंडीगढ़ बुलाते हैं इंटरव्यू के लिए, राइट। सो एक लड़की को इन्होंने कॉल किया, इन्होंने कहा उस लड़की को कि आपका रिज्यूमे जो है शॉर्टलिस्ट हो चुका है, राइट। शॉर्टलिस्ट होने के बाद आपके रिज्यूमे में कुछ ऐसा है कि आपको हमने ऐसे ऐसे बैंक के लिए you know चुना है और आप इंटरव्यू के लिए चंडीगढ़ आ जाएं। और ये लड़की इंटरव्यू के लिए चंडीगढ़ भी चली गई थी, इनका इंटरव्यू भी हो गया था। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने उस वीडियो में सारी प्रोसेस बताई थी कि आईसीआईसीआई बैंक वाले किस तरह से इंटरव्यू लेते हैं, राइट। और अब आप बोलोगे कि मुझे कैसे पता है, गाइज मेरा भी इंटरव्यू हो चुका है आईसीआईसीआई बैंक में एंड मैं भी उसमें सिलेक्ट हो चुकी थी, बट you know कुछ लोकेशन कॉन्स्टेंट्स की वजह से मैं नहीं ज्वाइन कर पाई। तो ऐसा था, तो मुझे पता है कि किस तरह से इंटरव्यू लेते हैं और किस तरह से ऑफ़र लेटर आता है, मुझे सारी चीज़ें के बारे में नॉलेज है। तो मेरी उस लड़की से बात हुई, उसने मतलब इंटरव्यू दे दिया था वहाँ पे, और उसके बाद वो कह रही थी, मेरी उससे बात हुई थी कि ऑफ़र लेटर किस तरह से आता है। तो मैंने उसे कहा कि ऐसे ऐसे बैंक वालों ने आपसे आपके साथ इंटरव्यू किया है। बोलते नहीं, मैं चंडीगढ़ गई थी, वहाँ पे कंपनी है, उन्होंने इंटरव्यू लिया है एंड उसके बाद उन्होंने कहा है कि मुझे अभी data entry की जॉब मिलेगी। ये आपको कहेंगे कि आपको data entry की जॉब मिलेगी, अभी आपको दस पंद्रह हज़ार मिलेंगे, आगे जाके आपके बढ़ जाएंगे। गाइज़ मुझे भी एक दो दिन पहले एक दो दिन पहले क्या कल ही कॉल आया था H D F C bank के लिए कि आपने H D F C bank के लिए अप्लाई किया। मैंने किया ही नहीं है H D F C bank के लिए अप्लाई। कहाँ से तुम मुझे ऐसी जॉब प्रोवाइड करोगे जिसके लिए मैंने अप्लाई नहीं करा है कि आपको चंडीगढ़ आना पड़ेगा इंटरव्यू के लिए। गाइस ये कंपनी की, ये जो कंपनी है ना, इसकी हरकतें बढ़ती जा रही है और ये बच्चों को जो जो भी जॉब सीकर्स है ना, नौकरी से इंफॉर्मेशन कलेक्ट करके ये उनको कॉल करे जा रहे हैं और उनको fake जॉब के लिए बोले जा रहे हैं। तो उसके बाद उस लड़की ने मुझसे कहा कि भाई आप इसके बारे में पता करें या फिर किसी और को, किसी और से पूछे। एंड मैं सच बताऊँ ना, मुझे ना यकीन ही नहीं हो रहा था, कुछ अलग अलग सा लग रहा था कि यार ये मतलब कोई और कंपनी, आईसीआईसीआई बैंक जो है, ठीक है, खुद अपने जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको हायर करेगा, ठीक है, वो किसी और कंपनी को क्यों बोलेगा कि तुम आ, मेरे एम्प्लॉयज़ को हायर करो, ठीक है। वहाँ तक तो ठीक था, ठीक है, वहाँ तक तो ठीक था, लेकिन एक्चुअली अब वो कंपनी वाले जो हैं उनसे पैसे मांग रहे थे उस लड़की से, कितने, थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़।
शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया।
अब थर्टी फाइव हंड्रेड इसलिए मांग रहे थे कि आप फ्रेशर हैं, ठीक है, आपकी ट्रेनिंग होनी बाकी है और आपकी ट्रेनिंग के लिए हमें पैसे चाहिए। अगर आपसे कोई भी जॉब के बदले में पैसे मांग रहा है ना, चाहे वो कितना भी अमाउंट है, एक्स वाई जेड कितना भी अमाउंट हो, वहीं बंद कर दो, वहीं फ़ोन काट दो, समझ जाओ कि ये fake कॉल है, समझ जाओ, क्योंकि ऐसा नहीं होता है। ये चीज़ मैं आपको बताना चाहती हूँ कि ऐसा नहीं होता है। अब आप बोलोगे कि मैं इतने दावे के साथ कैसे कह सकती हूँ कि ये जो कंपनी है वो fake है और ऐसा नहीं, क्यों नहीं होता है ऐसे। तो मैं आप लोगों को बताती हूँ कि ये जो प्रोसेस होता है इसको हम कहते हैं recruitment प्रोसेस आउटसोर्सिंग। अब आपको I know कि आपको कुछ समझ नहीं आया होगा, एक्चुअली इसको आरपीओ कहते हैं। इसमें क्या होता है कि फॉर एग्जांपल मैं एक कंपनी हूँ, ठीक है, मैं आईसीआईसीआई बैंक हूँ, ठीक है, मुझे 10 एम्प्लॉयज़ को हायर करना है, तो आप एक कंपनी है, ठीक है, जो कि recruitment प्रोसेस आउटसोर्सिंग प्रोवाइड करते हैं, यानी मैं आपसे कंटेक्ट करूँगी, ठीक है, मैं आपको बोलूँगी कि मेरे पास ना टाइम नहीं है कि मैं एम्प्लॉयज़ की प्रोफाइल देखूं, उनको शॉर्ट लिस्ट करूं, उनका इंटरव्यू लूं और सारी चीज़ें करूं और उनको हायर करके अपनी कंपनी में लेके आऊं, ठीक है, मेरे पास इतना टाइम नहीं है, मैं बहुत बिजी हूँ, ठीक है। तो आप एक कंपनी है, आप मुझे कहते हैं कि डोंट वरी, ठीक है, मैं आपके बदले बहुत सारे प्रोफाइल्स को शॉर्ट लिस्ट करती हूँ, करता हूँ, करती हूँ, और आपको जैसे भी एम्प्लॉयज़ चाहिए मैं आपको ला के दूँगा या मैं आपको ला के दूँगी, एंड उसके बदले में आप मुझे थोड़े से पैसे दे देना, ठीक है। यानी आप मुझसे कुछ फ़ीस जो है चार्ज कर रहे हैं क्योंकि आप आईसीआईसीआई बैंक के लिए क्या कर रहे हैं, दस एम्प्लॉयज़ को हायर कर रहे हैं, ठीक है, मेरा उसमें कोई रोल नहीं होगा, बस आप सारी चीज़ें करेंगे, आप कैंडिडेट्स की प्रोफाइल को चूज़ करेंगे, ठीक है, आप उनको कॉल करेंगे, ठीक है, आप सारी स्क्रीनिंग करेंगे, आप उनका इंटरव्यू लेंगे, तो सारा प्रोसेस जो है वो आप करेंगे। और जो भी आप ये चीज़ें कर रहे हैं मैं आपको पैसे दूंगी इसके, ठीक है। और ये होता है कि जो भी वो होता है ना, सीटीसी होता है, जो भी एम्प्लॉयज़ का सीटीसी होता है जब वो ज्वाइन कर रहे होते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर दस लाख है तो उसका कुछ परसेंट जो है उस पर्सन को मिलता है जिसने उसको हायर किया, यानी आपको मिलेगा क्योंकि आपने जो है मेरे बदले, ठीक है, उन पर्सन्स को हायर करा है। तो इसको बोलते हैं recruitment प्रोसेस आउटसोर्सिंग। यानी एक कंपनी जब दूसरी कंपनी को कहती है कि मेरे पास जो है मुझे इतनी रिक्वायरमेंट है एम्प्लॉयज़ की और मेरे पास इतना टाइम नहीं है कि मैं ये सारी चीज़ें जो हैं खुद कर सकूं, तो आप मेरे बदले करो। पर यहाँ पे एक चीज़, मुझे ये सारा प्रोसेस पता था, राइट। सो यहाँ पे एक चीज़ है, जैसे कि आप मेरे बदले सारे एम्प्लॉयज़ को हायर कर रहे हैं, बट इसमें ये है कि जब आप एम्प्लॉयज़ को कॉल करेंगे और जब आप उनका इंटरव्यू लेंगे उसके बाद आप ये नहीं कह सकते एम्प्लॉयज़ को कि आप मुझे इतने पैसे दो, आपको कोई हक नहीं बनता ये कहने का। वो एम्प्लॉयज़ जब मेरे पास आएंगे तो मैं उनको ट्रेनिंग प्रोवाइड करूँगी, मैं सारी चीज़ें करूँगी, because I am I C I C I bank and मैं ये सारी चीज़ें करूँगी क्योंकि मेरे मेरे प्रोसेस के अंदर आता है। लेकिन जिस कंपनी को मैंने ये प्रोजेक्ट दिया है कि तुम मेरे बदले you know दस एम्प्लॉयज़ को हायर करो, वो किसी भी एम्प्लॉय से पैसे नहीं ले सकती क्योंकि मैं उसको पैसे दे रही हूँ ना उस कंपनी को, तो वो किसी भी एम्प्लॉय से पैसे कैसे ले सकती है। मैंने ये चीज़ उस लड़की को समझाने की कोशिश करी, बट उसने आ, पैसे पे कर दिए थे थर्टी फाइव हंड्रेड एंड वो जो कंपनी है वो ए एस इन्फोटेक के नाम से कंपनी है जो कि अब बंद हो चुकी है। एंड I don't know कि uh, वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि उस लड़की ने पैसे दे दिए थे उनको, मे बी चेक के थ्रू दिए थे, और उसके स्टैम्प मैं यहाँ पे आपको स्क्रीनशॉट दिखा दूँगी, उसके स्टैम्प भी है यहाँ पे। इतना ज़्यादा फ्रॉड कर रहे हैं जॉब सीकर्स के साथ कि हम यहाँ से बोल रहे हैं आपको चंडीगढ़ आना पड़ेगा। वो बेचारी चंडीगढ़ भी गई, उसने सिंपल इंटरव्यू दिया, जबकि आईसीआईसीआई बैंक का सबसे पहले you know एक टेस्ट होता है, एक आपकी पर्सनालिटी कुछ टेस्ट होता है, उसके बाद जे जी डी होता है, उसके बाद होता है आपका पर्सनल इंटरव्यू। सो गाइस, किसी की भी बातों में मत आओ, कोई कुछ भी कह रहा है मत सुनो। एंड अब उस लड़की ने उस पर्सन को कॉल करने की कोशिश करी, अब उन्होंने ब्लॉक कर दिया है उनका नंबर। और मैंने तो उस लड़के को कहा भी था कि भाई पुलिस को एक बार ही कॉल कर ले, कम से कम ये नंबर के बारे में तो बता दे कि इस पर्सन ने इस तरह से किया है आपके साथ। ओह गॉड गाइस, मुझे तो समझ में ही नहीं आ रहा है कि लोग ऐसा करते क्यों हैं। तो ये जो कंपनी है ये बहुत ही ज़्यादा फ्रॉड कर रही है सबके साथ, आप बच के रहें। एंड अगर आपको कहता है कोई कि आपका बैंक में सिलेक्शन हो चुका है और आपको इंटरव्यू के लिए आना है चंडीगढ़, मत जाना, क्योंकि अगर वो उनसे कुछ चीज़ें पूछ लेना, मतलब कि H D F C bank, क्योंकि आजकल तो ऑनलाइन हायरिंग हो रही है, क्यों कहीं पे जाना। आईसीआईसीआई बैंक में मेरी खुद जो हायरिंग हुई थी वो ऑनलाइन हायरिंग हुई थी, तो क्यों जाना कहीं पे भी।
ये जो है आपको कहीं पे भी बुला के आपका सिंपल सा इंटरव्यू ले लेंगे। उस लड़की ने मुझे बताया कि वो कंपनी बंद हो चुकी है, ठीक है, काफ़ी टाइम पहले बंद हो चुकी है, उस लड़की ने ये पता करा था। एंड ये जो कंपनी है वैसे टेक्नोलॉजी वाली कंपनी है, तो टेक्नोलॉजी वाली कंपनी अपनी कंपनी के लिए हायर क्यों नहीं कर रही है? मतलब तुम आईसीआईसीआई बैंक के लिए क्यों हायर कर रहे हो? आईसीआईसीआई बैंक इतना बड़ा बैंक है, ठीक है, वो उस कंपनी को ये मतलब क्यों देंगे ये प्रोजेक्ट कि तुम मेरे लिए हायर करो? ऐसा होता है, मतलब you know ये recruitment प्रोसेस आउटसोर्सिंग जो मैंने आपको बताया ये होता है, बट ऐसा नहीं होता है कि आप जिन एम्प्लॉयज़ को हायर कर रहे हो आप उनसे पैसे ले रहे हो ट्रेनिंग के लिए, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। कोई अगर आपके साथ ऐसा कर रहा है तो वहीं पे रुक जाना, किसी को कोई पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। ये जो कंपनीज़ है ये फ्रॉड है। नौकरी पे हम अपनी इन्फॉर्मेशन डाल तो देते हैं, लेकिन वहाँ से जो है उल्टे सीधे लोग जो हैं फ्रॉडस्टर जो हैं हमारी इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं और वो कॉल करते हैं हमें इंटरव्यू के लिए, और बाद में जब इंटरव्यू हो जाता है या फिर इंटरव्यू कंडक्ट नहीं करते हैं या फिर इंटरव्यू हो जाता है तो फिर वो आपसे पैसे मांगते हैं, डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं। कोई भी पैसे कोई भी डॉक्यूमेंट्स देने की कोई ज़रूरत नहीं है ऐसे लोगों को, एंड ऐसे लोगों से आप दूर ही रहो। और ये जो मैंने आपको इंसिडेंट बताया ना लड़की वाला, ये रियल इंसिडेंट है। मैंने आपको बताया कि कल भी मुझे कॉल आया था आईसीआईसीआई बैंक के लिए, जबकि मैंने तो आईसीआईसीआई बैंक के लिए अप्लाई किया ही नहीं है, तो मैंने उस पर्सन का वहीं पे फ़ोन काट दिया था इससे पहले कि वो मुझे और ज़्यादा गुमराह करे। मत ऐसे लोगों की बात सुना करो, अपना ध्यान रखो और ऐसे लोगों की बातों में मत आओ। आजकल सारे इंटरव्यूज़ तो ऑनलाइन हो ही रहे हैं। अगर कोई कंपनी आपको इंटरव्यू के लिए बुलाती है तो मेक श्योर कि आप उसकी प्रोफाइल को गूगल पे जाके सर्च कर लो कि एक बहुत अच्छी कंपनी रियॉन्ड ऑर्गेनाइजेशन है, कोई फ्रॉड नहीं कर रहे हैं आपके साथ, कोई पैसे वैसे मांग रहे हैं तो प्लीज़ वहीं पे बंद कर दो। मैंने तो आज तक किसी कंपनी को नहीं देखा है कि वो आपसे पैसे मांग रहे हैं तभी जाके वो आपको जॉब देंगे। कोई कंपनी नहीं करती है ऐसा, कोई भी नहीं, ऐसा कोई नहीं करता है। सो गाइज़ प्लीज़ बच के रहें ऐसी कंपनी वालों से। सो गाइज़ अपना ध्यान रखें प्लीज़। एंड कोई भी प्रॉब्लम हो या फिर कोई भी आपको ऐसा कुछ कह रहा हो तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे मेरी इंस्टाग्राम आईडी है एंड मैं गाइस कमेंट्स दिखाना चाहती हूँ। Thank you so much guys videos पे कमेंट करने के लिए। एंड मैं सच में आपकी प्रॉब्लम्स जो है समझती हूँ, आपकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करना चाहती हूँ, इसलिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अगर मुझे लगता है कि कमेंट सेक्शन में ये बातें करना सही नहीं है जो कि आप कर रहे हो, या फिर कुछ ऐसी प्राइवेट बातें होती हैं कि आप किसी कंपनी की इन्फॉर्मेशन दे रहे हो या फिर कुछ और चीज़ें पूछना चाहते हो, तो अब मैं आपको इंस्टाग्राम आईडी दे रही हूँ या फिर मेल आईडी दे रही हूँ। बट इंस्टाग्राम पे ऐसा होता है ना कि फटाफट से टेक्स्ट टू टेक्स्ट बात हो जाती है कि आप मुझे कॉल पे भी कर सकते हो। लाइक इंस्टाग्राम पे ऑडियो कॉल होती है, आप वहाँ पे मुझसे बात कर सकते हो। जबकि मैं एक वीडियो शेयर करने वाली हूँ, I don't know कि ये वाली वीडियो पहले जाएगी या बाद में, शायद पहले ही जाएगी। सो, उस उन उस वीडियो में मैंने बताया है कि यूट्यूब में अगर आपका जो है मोनेटाइजेशन बंद हो चुकी है, एडसेंस अकाउंट ब्लॉक हो चुका है, तो उसको कैसे अनब्लॉक करें। मैंने एक यूट्यूबर का करा है। सो, आप मुझे इंस्टाग्राम पे सच में मैसेज कर सकते हो, मेल आईडी से भी रीच आउट कर सकते हो। सो गाइज़, अगर आप चाहते हैं कि मैं आपके कमेंट्स इसी तरह से डिस्प्ले करूँ, सो मेक श्योर कि आप अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियोस लेके आती हूँ जो कि आपके लिए जानने के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सब लोग जॉब ढूंढ रहे हैं और ये लोग फ़ायदा उठाते हैं, लेकिन इनको फ़ायदा नहीं उठाने देना है। इनको कहना है कि हम आपसे ज़्यादा स्मार्ट हैं और आप ये सब चीज़ें नहीं कर सकते जब तक हम अपने डिसीजंस खुद ले सकते हैं। हम इतने मैच्योर हैं कि हम किसी को भी अपने आप पे ओवरटेक नहीं करने देंगे। सही कहा ना मैंने? Bye bye guys, see you in next video and take care.